हेलो फ्रेंड्स, Bitiya Cooking में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमने बिस्किट का पैकेट लिया है मोमोज मैजिक। तो इससे हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग। आप चाहें तो इसकी जगह और कोई भी बिस्किट ले सकती हैं। तो इसमें से हम लगभग 10 से 12 बिस्किट ले रहे हैं। आपको जो पसंद हो आप वह बिस्किट की आइसक्रीम बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें से हमने लगभग 10 से 12 बिस्किट निकाल लिए हैं। हम इतने ही बिस्किट की आइसक्रीम बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग और झटपट बनकर रेडी हो जाती है, बिल्कुल मार्केट जैसी, बहुत ही कम समय में और आसान तरीके से। तो इन सारे बिस्किटों को हम इस तरीके से तोड़कर मिक्सर जार में डाल देते हैं और इनको हम अच्छे से ग्राइंड करेंगे, जिससे कि इनका हमें अच्छे से पाउडर बना लेना है। तो इसी तरीके से तोड़ तोड़ कर देखिए हमने सारे बिस्किटों को इसमें डाल दिया है और इनको हम अच्छे से बारीक ग्राइंड करेंगे। बहुत ही बारीक हमें ग्राइंड करना है, ज़्यादा मोटा नहीं करना, बिल्कुल बारीक करना है। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको चीनी ऐड कर रहे हैं, इसमें 2 चम्मच चीनी ऐड कर रहे हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी ऐड कर सकते हैं। आप कितना मीठा खाना पसंद करती हैं आप उतना अपने अनुसार चीनी ऐड करें। और इसको हम बिना कुछ डाले सूखा फाइन पाउडर बना लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको अच्छे से पीस कर रेडी कर लिया है। बहुत ही चिकना पीसा है हमने और इसको अब हम एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो देखिए ये बॉयल में हम इसको निकाल रहे हैं। तो ये हमने निकाल लिया है पूरा और इसको हम अच्छे से इसमें लगभग हम एक गिलास के करीबन हम इसमें दूध ऐड करेंगे। ज़्यादा दूध हमें ऐड नहीं करना है, कम दूध में ही बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग आइसक्रीम बनेगी हमारी। तो देखिए इसको हम अच्छे से घोल लेते हैं, जिससे कि इसमें कोई भी गुठलियाँ या कुछ ना रहे और अच्छे से पेस्ट बन जाए। तो अच्छे से ये घुल जाएगा, जितने अच्छे से ये घुल जाएगा उतनी ही टेस्टी हमारी आइसक्रीम लगेगी। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको घोल कर रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं इस तरीके से हो चुका है, ना ही इसमें कोई भी गुठलियाँ वगैरह नहीं पड़ी हैं। तो चलिए, तो आप चाहे ये हमने चाय वाले गिलास लिए हुए हैं, डिस्पोज़ल जिसको बोलते हैं, हम इनमें ही बनाने वाले हैं। तो देखिए इस तरीके से आप चाहे तो स्टील के गिलास में या जो आइसक्रीम बनाने के कप्स आते हैं उसमें आप बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम इनमें भर कर रखेंगे, जिससे कि आइसक्रीम हमारी परफेक्टली बन जाएगी। तो देखिए इस तरीके से हम सारे कपों में डालकर रख देते हैं। तो हमारी लगभग 4 कप भर चुके हैं। देखिए फिर भी हमारा मिश्रण बच रहा है, तो हमने इससे 2 कप और भर लिए हैं, जिससे कि हमारी 6 आइसक्रीम बनकर पूरी रेडी हो गई है। और ये चम्मच हम लगा देते हैं, जिससे कि आइसक्रीम निकालने में आसानी होगी। तो इस तरीके से हमें लगा देना है।
और इसको अब हम देखिए हमने रेडी कर लिया है और इसको हम फ्रीज़र में रख देते हैं लगभग चार से पाँच घंटे के लिए। फ्रीज़र में रखना है हमें, जिससे कि ये अच्छे से जमकर रेडी हो गई है। देखिए चार से पाँच घंटे के बाद इस तरीके से कुछ जमकर रेडी हो जाएंगी आपकी आइसक्रीम। तो इनको दोनों हथेलियों से इस तरीके से कर कर निकाल लेना है, बहुत ही आसानी से निकल जाती है। तो देखिए ये आइसक्रीम हमारी कितनी परफेक्टली बनकर रेडी हो गई है। इसी तरीके से हम सारी आइसक्रीमों को निकाल लेंगे और ये आइसक्रीम बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग लगती है। तो फ्रेंड्स आप इन आइसक्रीमों को ज़रूर बनाना और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आपकी ये आइसक्रीम कैसी बनी। तो फ्रेंड्स अगर कहीं आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देखिए इसी तरीके से हमने सारी आइसक्रीमों को निकाल कर रेडी कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग लगती है और झटपट बनकर रेडी हो जाती है। आप कभी भी बनाएं और किसी भी बिस्किट से बनाएं और बहुत ही आसानी से बनकर रेडी हो जाती है। तो आप ज़रूर बनाएं। So thank you friends.